दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो I hope आप सभी ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है, आप लोगों की गवर्नमेंट वैकेंसी निकल कर आ रही है और यहाँ आप लोग का डिपार्टमेंट बहुत ही अच्छा रहने वाला है। डिपार्टमेंट है PGCIL, मतलब Power Grid की तरफ से ये वैकेंसी आ रही है। ऑफिशियल notification जारी किया गया है। गाइस, यहाँ पर आप लोगों की वैकेंसी क्या रहने वाली है, क्या इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे और क्या यहाँ पर 2023 वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट का ये क्वेश्चन रहता है कि जो हमारे अभी 2023 में जो कैंडिडेट पास आउट होने वाले हैं कि क्या वो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। तो जी हाँ, हम लोग यहाँ पर ये जानने वाले हैं 2023 में जो पास आउट होंगे वो यहाँ पर अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे। तो notification के माध्यम से हम लोग सारी इन्फॉर्मेशन जानने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें एंड कमेंट बॉक्स में अपनी क्वालिफिकेशन साथ ही अपनी लोकेशन जरूर मेंशन करें। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इसका notification पढ़ने के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम के लिए आप लोगों को link description and comment box में प्रोवाइड कर दी गई है। साथ ही गाइस, यहाँ पर हमारे जो कैंडिडेट एलिजिबल हैं, जैसे सबसे पहले मैं बात करूँ इस वैकेंसी की, तो इस वैकेंसी में आप लोग यहाँ परमानेंट वैकेंसी के तौर पर लिए जाओगे, बिल्कुल Government job रहने वाली है और fresher कैंडिडेट के लिए निकाली गई है। जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी रखी गई है। इस वैकेंसी के लिए हमारे डिप्लोमा fresher वाले कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे और काफी सारी ब्रांच एलिजिबल हैं। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। तो चलिए हम लोग इस notification को डाउनलोड करेंगे। गाइस, ये notification Power Grid की तरफ से आ रहा है। यहाँ पर ये notification जो आप लोगों का निकाला गया है 9 दिसंबर 2022 को पोस्ट आउट किया गया है। इसमें हम लोग फुल इन्फॉर्मेशन जानने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक रहे। यहाँ देख सकते हैं requirement diploma training electrical, civil, electronics वालों के लिए निकाली गई है और यहाँ आप लोगों को अलग-अलग रीजन के अकॉर्डिंग वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। जैसे सबसे पहला रीजन है northern region and northern region की तरफ से नॉर्थ, आप लोग अपना सिटी देख लीजिए किस रीजन में पड़ता है, यहाँ पर दिया गया है। जैसे northern region N R first, northern region Delhi, Rajasthan और साथ ही उत्तर प्रदेश और का हरियाणा, उत्तराखंड, ये आप लोग का और नॉर्थर्न रीजन फर्स्ट में आता है। नॉर्थर्न रीजन सेकंड जैसे हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा एंड जम्मू कश्मीर और साथ ही आप लोग का चंडीगढ़। और नेक्स्ट जो आप लोग का नॉर्थर्न रीजन थर्ड है, यहाँ ईस्टर्न रीजन की अलग अलग वैकेंसी है, ये साउथर्न रीजन की, ये आप लोग का वेस्टर्न रीजन की। तो गाइस आप लोग देख लीजिए आप किस रीजन में आते हैं और उसमें कितनी सारी वैकेंसी निकाली गई है। ये तो आप लोग का रीजन का हो गया। अब बात करें गाइस आप लोगों की पोस्ट की, तो यहाँ आपका जो नेम ऑफ पोस्ट है डिप्लोमा ट्रेनी, डिप्लोमा ट्रेनी वालों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। एंड यहाँ आप लोगों की जो एज लिमिट है, देखिए मैक्सिमम एज 27 साल रखी गई है, वो आप लोगों की 27 साल देखी जाएगी 31 दिसंबर के अकॉर्डिंग अगर जो हमारे कैंडिडेट इस ईयर तक हमारे कैंडिडेट 27 साल के हो जाते हैं तो आप लोग अपना रिलैक्सेशन चेक कर लीजिए, क्योंकि रिलैक्सेशन भी मिलता है ओबीसी वालों के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए। रिलैक्सेशन लगाकर फिर भी आप लोग उससे ओवर रहते हैं तो आप लोग एलिजिबल नहीं रहेंगे। लेकिन अगर रिलैक्सेशन आप लोग को मिल रहा है, उसमें आप लोग कम रह जाते हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये आप लोग का क्राइटेरिया रहता है। और यहाँ आप लोगों का देखिए जो ट्रेनिंग वगैरह रहने वाला है, कोर्स क्या रहेगा देखिए, आप लोगों का जो डिप्लोमा होना चाहिए रेगुलर थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, थ्री ईयर का ही होना चाहिए, क्योंकि मेंशन किया है थ्री ईयर का, तो प्लीज़ थ्री ईयर वाले ही अप्लाई करें। एंड यहाँ इलेक्ट्रिकल में आप लोगों का जैसे electrical, electrical power, electrical and electronics, power system engineering, power engineering electrical से ये ब्रांच एलिजिबल है इलेक्ट्रिकल वालों की। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में जैसे electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication, electronics and electrical communication, telecommunication engineering, ये आप लोगों की इलेक्ट्रॉनिक्स में ब्रांच एलिजिबल है। सिविल वाले यहाँ पर अप्लाई करेंगे, मिनिमम से मिनिमम सत्तर परसेंट मार्क्स का क्राइटेरिया रखा गया है। अब देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ से छट जाएंगे, क्योंकि सत्तर परसेंट बहुत से लोगों के क्या होता है कि मान लो सिक्सटी नाइन परसेंट हो गया या कुछ आप लोग का जो पॉइंट्स में रह जाता है तो सिक्स सेवेंटी परसेंट नहीं हो पाता, तो इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि डिप्लोमा में थोड़ा अच्छा मार्क्स गेन कीजिए, लगभग सत्तर परसेंट तो आपका होना चाहिए। यहाँ देखिए हायर जो क्वालिफिकेशन है like as B Tech, B E, M Tech, M A, ये स्टूडेंट एलिजिबल नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों ने डिप्लोमा किया है प्लस बी टेक भी कर रखा है तो आप लोग इसे डिप्लोमा से अप्लाई कर सकते हैं। आपका डिप्लोमा होना ज़रूरी है, आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, मेन ये है। जैसे अलग अलग रीजन में जो आपकी वैकेंसी निकाली गई थी, यहाँ पर दी गई रीजन फर्स्ट के लिए, नॉर्थर्न रीजन फर्स्ट के लिए ये सभी वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी। नॉर्थर्न रीजन सेकेंड, थर्ड, इसी तरीके से ईस्टर्न रीजन। तो टोटल वैकेंसी की हम लोग बात करें तो टोटल वैकेंसी है 211। 211 यहाँ पर आपकी टोटल वैकेंसी रखी गई है और ये आप लोगों को जो भी आपकी कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग डिवाइड कर दी गई है और अलग अलग रीजन में है, तो आप लोग एक बार ज़रूर चेक करें। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे जैसे हमारे जो भी कैंडिडेट हैं पोस्ट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, डिप्लोमा वाले हैं, इलेक्ट्रिकल वाले, तो यहाँ देखेंगे डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट हैं तो वो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, उससे ज़रूर चेक करें। ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए मेन इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट देखेंगे तो यहाँ आपका जो एज रिलैक्सेशन एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा ओबीसी वालों के लिए यहाँ तीन साल का, एससी एसटी के लिए पाँच साल का, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होते आते हैं या फिर जो जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट है, जम्मू कश्मीर के डोमिसाइल वहीं के रहने वाले स्टूडेंट है या फिर एक्स सर्विसमैन है, तो उनके लिए यहाँ दस साल का रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप दस साल का रिलैक्सेशन लगाकर इसमें एलिजिबल रहते हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर आप लोग जो मेन इंफॉर्मेशन वही वही देखेंगे हम लोग। सिलेक्शन प्रोसेस तो सिलेक्शन प्रोसेस आप लोगों का सीबीटी एग्जाम के आधार पर होने वाला है, मतलब एक रिटन टेस्ट होगा जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। ये आप लोगों का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर सिर्फ एक ही होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, देन आप लोग का यहाँ सिलेक्शन होता है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या क्या आता है। जो आप लोग का रिटन टेस्ट रहता है वो देखिए टेक्निकल, जैसे फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट हो गया, तो दो पार्ट में ये आप लोग का क्वेश्चन पेपर डिवाइड किया जाता है। और ड्यूरेशन आप लोगों का टू आवर का रहने वाला है। दो घंटे में आप लोगों को ये पेपर कंप्लीट करना है। फर्स्ट पार्ट जो आप लोग का रहेगा वो टेक्निकल नॉलेज से रिलेवेंट, मतलब टेक्निकल जो आपका सब्जेक्ट है जो भी आप लोगों का रहता है, सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, उससे रिलेवेंट ही क्वेश्चन पेपर बनाया जाएगा। 120 क्वेश्चन आपको उसके रहने वाले हैं। नेक्स्ट जो आप लोग का सेकंड पार्ट रहता है वो जैसे एम्पलीट्यूड, मतलब नॉन टेक्निकल एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं, जिसके 50 क्वेश्चन रहते हैं। इसमें आप लोग की रीजनिंग आ जाती है एंड एम्पलीट्यूड मैथ आ जाता है, न्यूमेरिकल वगैरह, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। और यहाँ पर एक नंबर, जो एक नंबर का एक ही क्वेश्चन होगा और साथ ही नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। नेगेटिव मार्किंग रहेगी वन बाई फोर की। वन बाई फोर मतलब अगर आप लोगों के चार क्वेश्चन गलत होते हैं तो उस पर जो एक क्वेश्चन सही होगा वो आप लोगों का गलत हो जाएगा, मतलब कट जाएगा, उसका मार्क्स कट जाएगा। तो इस तरीके से नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपकी। अब बात करते हैं एप्लीकेशन की फ़ीस की। तो यहाँ एप्लीकेशन की फ़ीस तीन सौ रुपये रखी गई है, जो हमारे जनरल कैंडिडेट हैं या ओबीसी कैंडिडेट हैं ये उनके लिए है। और आप सभी को यहाँ पर कहाँ से पेमेंट सबमिट करना है ये आप लोगों को लिंक दी गई है, यहाँ से आप लोगों को सबमिट करनी है जो भी आपकी फ़ीस रहेगी। और जो एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं या फिर अदर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं, उनके लिए कोई भी फीस चार्ज नहीं की गई है। तो गाइज यहाँ पर अप्लाई करने के लिए बात करें तो जो हमारे यहाँ पर मेन चीज़ दी गई है, यहाँ पर देखिए सीबीटी आप लोग का टेस्ट होने वाला है और यहाँ दिया गया single day in single session. Guys देखिए एक स्टूडेंट एक ही वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता है और अपने अपने रीजन से ही अप्लाई करें। आप एक रीजन से अप्लाई कर रहे हैं तो दूसरे रीजन से नहीं कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। ये लिंक्स पे आप लोगों को जब जाएंगे तो करियर सेक्शन आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आप लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाएंगी। वहां पर आप लोगों को क्या करना, ओपन करना है, देन रिक्रूटमेंट के ऑप्शन पे आना है। देखिए मैं मैं आप लोग को भी बता दूंगी। चलिए उसके बाद आप लोगों को डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जो भी आप लोग का एडवर्टाइजमेंट है वो चूज करना है, वहां से जाकर अप्लाई करना है। एंड जो भी आप लोग के डॉक्यूमेंट रहेंगे, सारे डॉक्यूमेंट ये दिए गए हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट है एक बार जरूर पढ़ लीजिए, क्योंकि जब भी आप लोग फॉर्म फिल करने बैठ रहे हैं उससे पहले जरूर इस इस फॉर्म को पढ़ लेना कि आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, जिससे कि आप लोग अपने पास में ये सारे डॉक्यूमेंट रखें और आप लोग अपना फॉर्म एक एक बार में फिल कर सकें। अब चलिए मैं आप लोगों को इसका जो मेन चीज़ है सेंटर के बारे में बता देती हूँ। सेंटर आप लोग को अलग अलग रीजन में रहेगा, जैसे नॉर्थ रीजन है तो दिल्ली, जयपुर, देहरादून वगैरह रहने वाला है।
और अगर नॉर्थ सेकेंड मतलब जो नॉर्थन रीजन सेकेंड में है तो यहाँ रहेगा। इस तरीके से आप लोग का अलग अलग रीजन के लिए अलग अलग सेंटर डाला गया। आप लोग अपना सेंटर अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। आप इस वैकेंसी के लिए सभी स्टूडेंट अप्लाई करेंगे। मिनिमम एज क्राइटेरिया अठारह रखा गया है और यहाँ इंडियन होनी चाहिए। नेशनलिटी सिर्फ़ इतना ही मांगी गई है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएँगे। तो गाइस जो आप लोगों की फ़ीस रहने वाली है नॉन रिफंडेबल रहेगी। ये आपकी फ़ीस रिफंड नहीं की जाएगी। और साथ ही आप लोगों का जो लास्ट डेट रखा गया है, इकतीस बारह दो हज़ार बाईस यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई है। इससे पहले ही आप लोगों को ये फॉर्म सबमिट करना होगा। जैसे ही आप लोग का एग्ज़ाम हो जाता है, उसके बाद मेरिट लिस्ट आ जाएगी। मेरिट लिस्ट के बाद आप लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन हो जाता है। तो ये आप लोग का वन डे एग्ज़ाम होता है मतलब एक एक ही पेपर होता है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डेट दी गई है। डेट यहाँ पर दी गई है जैसे कि नौ बारह दो हज़ार बाईस। तो मतलब यहाँ आप लोग का जो ओपनिंग डेट है, नौ दिसंबर से हो गया है। लास्ट डेट यहाँ इकतीस दिसंबर दिया गया है। कट ऑफ़ डेट वगैरह की आप लोगों की इकतीस बारह दो हज़ार बाईस रखी गई है। उसके बाद आप लोग का जो एडमिट कार्ड वगैरह है, उसका जल्दी ही आपको यहाँ पर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। रिटन टेस्ट को भी आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। ऑलमोस्ट फरवरी में हो सकता है। तो इन्होंने एक अप्रॉक्स डेट बता दी है कि फरवरी में ये जो आपका एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराया जा सकता है। तो गाइज़ आप लोग यहाँ पर जब डिस्क्रिप्शन में जाएँगे तो अप्लाई लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का टैब ओपन होगा। मैं दिखा देती हूँ एक बार। तो गाइज़ डायरेक्ट मैंने आप लोगों को ये वाली लिंक प्रोवाइड कर दी है। इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग अगर इसका एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं, यहाँ से जाकर कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स किसी भी ब्रांच के लिए अगर आपको करना है। अब बात करें अप्लाई करने की तो यहाँ पर क्लिक here to apply, तो आप लोग जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसमें आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप लोगों ने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो दोबारा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वही ईमेल आईडी पासवर्ड काम कर जाएगा। और अगर नहीं किया है तो आप लोगों को अगर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो उसके बाद आप लोग यहाँ से अपना जो भी रीज़न है, जिस भी रीज़न के लिए आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं वो रीज़न सेलेक्ट करेंगे। तो गाइज मैं आप लोग को इसका प्रॉपर जो भी अप्लाई वीडियो है मैं जल्दी लेकर आऊँगी। तो अभी फिलहाल के लिए आप लोग अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। तो गाइस आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लें।